Hello friends, welcome back to Shaloo zayka kitchen. आज मैं आपके लिए मूंग दाल के चिरोटे की रेसिपी लाई हूँ। इसके लिए मैंने एक कटोरी मूंग दाल को रात भर भिगो के रख लिया था और अच्छे से इसका पेस्ट बना लिया है। पेस्ट बनाने में पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं किया है। तो ये देखिए कैसा पेस्ट बना है। तो एक बड़ा सा बाउल लेंगे, इसमें दो कटोरी हम मैदा डालेंगे। यहाँ पे मैंने दो कटोरी मैदा डाल दिया है। थोड़ा सा नमक डालेंगे, काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे, अजवाइन को क्रश करके डाल देंगे और थोड़ा सा हम इसमें तेल डालेंगे अच्छे से मोयन के लिए और अच्छे से मोयन देंगे इसमें। ये देखिए अच्छे से मोयन कर लीजिए, हमारी मुट्ठी बंधने लगी, इतना मोयन चाहिए। फिर थोड़ा थोड़ा सा हम अपने मूंग दाल का बैटर डालते हुए और अच्छा सा आटा लगा लेंगे। बिल्कुल कड़क सा आटा लगाना है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। हम अभी पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं कर रहे हैं, खाली हम मूंग दाल का जो पेस्ट है उसी से आटा लगा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने सारा पेस्ट यूज कर लिया है और अच्छे से मैं यहाँ पे आटा लगा लूँगी बिल्कुल बढ़िया से। थोड़ा सा तेल और डाल लूँगी और अच्छे से मसल मसल के ये आटा लगा लिया है। थोड़ा सा और हाथ में तेल लगा के और इसको ढक के हम अच्छे से रख देंगे, थोड़ी देर के लिए सेट होने देंगे। फिर हम इसके चिरोटे बनाएंगे। तो यहाँ पे हम मुझे आधा घंटा हो गया है। तो एक और छोटी सी कटोरी लेंगे, उसमें मैदा डालेंगे। दो चम्मच मैंने यहाँ पे मैदा ले लिया है और इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डालेंगे। ये देखिए मैंने यहाँ पे ऑयल डाल दिया है और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। ये हमको चिरोटे बनाने के टाइम पे यूज करेंगे, जिससे हमारी एक एक परत अलग-अलग खुलेगी। तो यहाँ पे चलिए अब हम पहले बेल लेते हैं। एक बड़ा सा रोटी के आकार का हम यहाँ पे बेल लेंगे। देखिए बेल लिया है मैंने। तो हम जो बैटर बना के रखे थे ना, इसको अच्छे से इस पर स्प्रेड करेंगे और इसकी परतें बनाएंगे। देखिए मैंने अच्छे से स्प्रेड कर दिया। थोड़ा सा ऊपर से हम और मैदा करेंगे और इसको फोल्ड कर लेंगे। देखिए फोल्ड कर लिया है मैंने। वापस बेलेंगे और यही प्रोसेस हम दोबारा करेंगे। ये रेसिपी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। ये आप दिवाली में या किसी भी ओकेजन पे बना सकते हैं। ऐसे भी नाश्ते में बना के आप खा सकते हैं इसको, बहुत ही टेस्टी लगता है। और इसको स्टोर करके आप पंद्रह से बीस दिन तक एंजॉय कर सकते हैं। तो देखिए मैंने सेम प्रोसेस को दोबारा कर लिया है। थोड़ा सा बेलेंगे और इसको काटेंगे। आप अगर चाहें तो किसी और शेप का भी बना सकते हैं या आप नमक पारे जैसा भी बना सकते हैं, पर यहाँ पे मैं चिरोटे टाइप में बनाती हूँ, जिससे इसकी एक एक परतें अलग-अलग दिखेंगी और खाने में भी अच्छा लगेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा। तो इसको हम धीमी गैस पे और तेल को अच्छा गर्म करके और इसको फ्राई कर लेंगे। देखिए अभी इसे देखते से ही ना कितना टेस्टी लग रहा है। ये अच्छे से हम इसको उलट पलट के सेक लेंगे। ये देखिए हमारे चिरोटे एकदम बढ़िया से crispy हो गए हैं। तो इसको हम निकाल लेंगे। देखिए thank you.